दोस्तों, मशहूर अभिनेत्री नूतन अब इस दुनिया में नहीं है। उन्होंने उन्नीस सौ इक्यानवे में इस दुनिया को अलविदा कह दिया था। अभिनेत्री अपने आखिरी दिनों में कैंसर से जंग लड़ रही थी और इसी के चलते उनका निधन हो गया। वैसे तो नूतन से जुड़े कई किस्से मशहूर है, लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि आखिर नूतन और उनकी मां शोभना समर्थ के बीच ऐसा क्या हुआ जो उन्होंने अपनी मां से बीस साल तक बात नहीं की। नूतन और उनकी मां शोभना समर्थ में पैसों को लेकर रिश्ते में आई इस दरार को भरने में सालों लग गए थे। पूरा मामला क्या है और नूतन ने अपनी मां से इतने साल बात क्यों नहीं की, चलिए आपको बताते हैं। नूतन का जन्म शोभना समर्थ और डायरेक्टर कुमार सेन के घर 4 जून 1936 में हुआ था। नूतन बचपन से ही मां के बेहद करीब थी। नूतन अपने फिल्मी करियर में तो सफल रही, लेकिन पर्सनल लाइफ में सब ठीक नहीं था। मां शोभना समर्थ से उनके रिश्ते काफी खराब हो रहे थे। दरअसल हुआ यूं था कि एक दिन नूतन को इनकम टैक्स ऑफिस की ओर से बकाया टैक्स चुकाने के लिए नोटिस मिला। दरअसल नूतन ने अपनी मां के साथ एक कंपनी खोली थी जिसमें वो सिर्फ 30% मुनाफे की हिस्सेदार थी, लेकिन मां चाहती थी कि नूतन पूरा टैक्स चुकाए। टैक्स की रकम काफी ज्यादा थी। ऐसे में नूतन ने अपनी मां से कहा, मेरे जितने शेयर है मैं उतना टैक्स भर दूंगी, वैसे भी मेरी सारी कमाई कंपनी में ही चली जाती है। ये गलत है कि टैक्स की सारी रकम आप मुझसे ही भरवाना चाहती है। इस पर दोनों के बीच कहासुनी हुई। मां बेटी के बीच का झगड़ा कोर्ट तक पहुंच गया और दोनों के बीच बीस सालों के लिए बोलचाल बंद हो गई।